हलो फ्रेंट्स मैं उसने हैं वल्कम तो मा चानल फॉर यू अंडो चाइल जब पेरिंट्स बच्चों को एड्मिशन टेस्ट दिलवाने के लिए किसी स्कूल में लेके जाते हैं बच्चा तो चला जाता है एक्जाम देने एक्जामनेशन हॉल में लेकिन बाहर बैठे पेरिं दीजे उसकी अच्छे प्रैक्टिस कराये और आप देखेंगे कि आपका बच्चा बहुत ही अच्छे तरीके से इंट्रेंस टेस्ट पेपर देकर आएगा चाहे वो कोई साबी स्कूल हो डीपी एसो राइन हो सॉमर्विल संजोसफ कोई भी स्कूल हो या फिर कोई भी सब के लिए यह तेस्ट पेपर काफी यूस्फुल रहेगा स्वन एड्मिशन के लिए तीन सेक्शन का एक्जाम होता है इंगलिश हिंदी मैट्स का तीनों सेक्शन के लिए मैंने अलग से वीडियो शेयर किया है जिसमें कम्प्लीट स्लेबस और वरक्शीट दिया हुआ है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा वो भी आप जरूर देखे काफी हल्प करेगा इनों सेक्शन के लिए टेस्ट पेपर बच्चों को एक एक करके दिया जाता है और ये कोशन पेपर एक वाक्शीट के फॉर्म में होता है जिसमें कोशन के साथ के वाफिस, वहीं पर जगह दी होती है आंसर करने के लिए बच्चों को टेष्पर देने के बात बने के बच्चों को टेचर्ट आप ये कोशन के नहीं कि इसमें करती कει इस कोशन का मतलब क्या है इसले इना बतों को लेने के ज़रौत नहीं है और एक सब्जेट के लिए ब maximum marks side में लिखा होता है जैसे इस test paper का maximum marks at 25 अब देखते हैं किस तरह के सवाल होते हैं और किस तरह से marks का distribution दिया जाता है question number 1 write the numbers in correct sequence इसमें 2 question है A और B दोनों question एक-एक marks का है इसमें numbers दिये हैं जिसे बच्चों को correct sequence में arrange करना है question number 2 arrange the number in ascending order यानी बढ़ते वे क्रम में चोटे से बड़ा number को arrange करना है इसमें भी 2 question है इसलिए 2 total marks है इसका 2 question number 3 arrange the number in descending order यानी घटे वे क्रम में बड़े से चोटे number में अरेंज करना है इसमें भी 2 question है और हर एक question एक-एक marks का है question number 4 choose and write the correct symbol greater than less than and equal to ये 4 marks का question है यासे 58 34 इन में से बड़ा कॉन है जो बड़ा है उसके तरफ greater than का sign लगाना है जो equal है उसके तरफ equal to का sign लगाना है अब आप देख सकते हैं कि कुछ numbers तो numbers की form में है कुछ number names के form में है जरूरी है कि बच्चों को numbers के साथ साथ number names की भी तैयार ही अच्छे से करवाएं कोशन number 5 count and write ये 2 marks का question है picture दिया हुआ है उसे देखकर count करके बच्चों को दिये वे जगा में लिखना है कोशन number B में आप देखो 4 कार आगे है 2 कार पीछे है लिकिन कही बार बच्चे पीछे वाली कार को ध्यान ना देकर आगे की 4 कार को गिंती गर के आंसर लिख देता है चार जो गलत हो जाएगा इसलिए बच्चों को प्राक्टिस जरूर कराएं ध्यान से पिक्चर देखे और सही नंबर काउंट करके लिखे कोशन number 6 write the number names of the following number दिया हुआ इसका number name बच्चों को लिखना है कि कौन सा सही है और दीवी जगा पर लिखना है कोशन number 8 है write the correct pattern ये भी 2 marks का कोशन है एक pattern दिया हुआ है triangle circle triangle circle इसके बाद कौन सा आएगा बी में 1212 number name लिखा हुआ है उसके बाद sequence कौन सा आएगा कोशन number 9 है addition का ये तीन marks का कोशन है कोशन different forms में लिखा हुआ है 0 plus 8 ये horizontal form में addition है 7 plus 5 ये vertical form में addition है और count and write the number of trees pictures दिया हुआ pictures को count करके लिखना है इसी भी form में कोशन पुछा जा सकता है उसी तरह से question number 10 है subtraction 7 minus 7 equal to what इस तरह का सवाल बच्चों को confuse करने के लिए दिया जाता है कि 7 minus 7 क्या होगा ये 7 minus 0 क्या होगा कोशन number 11 circle the heaviest and cross the lightest ये दो marks का कोशन है इसमें highest or lightest object का concept बच्चों का चेक किया जाता है कुछ pictures दिये हैं कुछ हलके चीज़े हैं कुछ भारी चीज़े हैं जो से circle और cross करना है ये total question paper बना है 25 marks का साथ में मैंने answers भी दिये हैं हरे English का test paper तो कर दीजे मेरे चैनल को subscribe और देखे मेरा अगला video Thank you so much for watching this video